Hello friends, welcome to my channel Control Panel Ideas. I am Pramod Pariyar. My topic is what is cable. Cable क्या है, cable का उपयोग एवं प्रकार। तो दोस्तों, हमारे जो इलेक्ट्रीशियन साथी लोग हैं या टेक्नीशियन या टेक्निकल लाइन में जो वर्क करते हैं या बी हो, बी होल्डर हो या डिप्लोमा होल्डर हो, सभी टेक्निकल साथी लोगों से बोलूँगा हमारे साथ बराबर वीडियो में बने रहिएगा, जिससे आपको डीप तक जानकारी प्राप्त होती रहे। और यह मैं बोलूँगा, अगर हमारा चैनल सब्सक्राइब ना किया हो तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें और बेल आइकन को दबाकर ऑल पर क्लिक कर दें, जिससे हमारा आने वाला हर वीडियो आप तक प्राप्त होता रहे और टेक्निकल जानकारी आप तक पहुंचती रहे। तो चलिए हम शुरू करते हैं। भूमिगत cable के प्रकार। हमने पहले ही देखा है कि undergraund cable क्या है और वे कहाँ उपयोग किए जाते हैं। आगे बढ़ते हुए हमें समझना चाहिए विभिन्न प्रकार के भूमिगत cable हमारे लिए उपलब्ध है। भूमिगत केबलों का वर्गीकरण। भूमिगत केबलों का वर्गीकरण कई कसौटियों के आधार पर किया जा सकता है। वर्गीकरण के दौरान विभिन्न पहलुओं को ध्यान में रखा जाता है और इनमें निम्नलिखित शामिल हैं। cable में कंडक्टरों की संख्या, cable का वोल्टेज दर्जा, cable निर्माण, इंसुलेशन के प्रकार और मोटाई का उपयोग, cable की स्थापना और बिछाना। जैसा कि आपको चित्र में दिख रहा है दोस्तों, ये दिया हमारा undergraund cable है, ये इसमें ये दिया हुआ है। ये हमारा जो अंदर आपको दिख रहा है डॉटेड में, एक्चुअली ये कंडक्टर है और ये राउंड अप में जो दिख रहा है आपको, इसको सीथ बोलते हैं। और ये छोटा होल जो दिया है ये पाइप है और ऊपर ये इंसुलेशन चढ़ा हुआ है। cable में कंडक्टर की संख्या पर आधारित वर्गीकरण। नंबर वन, एकल क्रोड cable. नंबर दो, त्रिकोण cable. आमतौर पर एक भूमिगत cable या एक, तीन या चार कोर इन तारों निश्चित रूप से कर रहे हैं, तदनुसार का निर्माण किया। भूमिगत cable आमतौर पर तीन चरण बिजली देने के लिए कार्यरत है। एक थ्री क्रोड cable 66 केवी के लिए पसंद किया जाता है। इसके अलावा cable के लिए आवश्यक इंसुलेशन बहुत अधिक है। उच्च वोल्टेज के लिए थ्री कोर निर्माण भी भारी हो।
और इसलिए यहाँ तक कि कुछ सीमाओं के साथ हम एक कोड cable को रोज़गार। जैसा कि आप देख रहे हैं, चित्र में दिया हुआ एक cable है। दोस्तों, ये फोर कोर cable कहलाती है। इसमें दिया है colour coding R Y B और ग्रीन। दोस्तों, इसके कंडक्टर के बाद इंसुलेशन चढ़ा है। इसके बाद फिर ये आपको जो दिख रहा है, ये आर्मट कहलाता है। इसके बाद फिर इंसुलेट किया हुआ है cable को। cable के वोल्टेज दर्जा पर आधारित वर्गीकरण। नंबर वन, कम तनाव cable ये एक अधिकतम वोल्टेज हैंडलिंग क्षमता वन केवी। नंबर दो, हाई टेंशन cable ये एक अधिकतम वोल्टेज हैंडलिंग क्षमता 11 केवी है। नंबर तीन, सुपर तनाव cable ये 33 केवी एक अधिकतम वोल्टेज हैंडलिंग क्षमता है। नंबर चार, अतिरिक्त हाई टेंशन वोल्टेज ये 66 केवी की एक अधिकतम वोल्टेज हैंडलिंग क्षमता। नंबर पाँच, अधिकतर अतिरिक्त सुपर वोल्टेज cable से ये 132 केवी ऊपर वोल्टेज की आवश्यकता के साथ अनुप्रयोगों के लिए उपयोग किया जाता है। जैसा कि चित्र में आप देख रहे हैं, ये कितने प्रकार की cable आपको दिख रही है। दोस्तों, ये फोर कोर cable है, ये थ्री कोर है, ये भी थ्री कोर है, ये सिंगल कोर है, ये थ्री कोर है और थ्री थ्री कोर है। इस टाइप से ये cable दिया हुआ है। cable के निर्माण पर आधारित वर्गीकरण। वज्र cable. इस प्रकार के केबलों में चालक सामान्यतः तीन एक साथ गुच्छित होते हैं और फिर इंसुलेट पेपर बोल्ट से घिरा रहता है। इस तरह के तारों में प्रत्येक कंडक्टर एक उपयुक्त डायलेक्ट्रिक के साथ गर्भवती कागज़ का प्रयोग कर अछूता है। कंडक्टरों और इंसुलेट पेपर बेल्ट के बीच के अंतर रेशेदार पैराविद्युत पदार्थ जैसे जूट या हेसियन से भरा जाता है। यह लचीलापन के साथ ही एक परिपथ आकार प्रदान करता है। जैसा कि हमने पहले चर्चा की थी, केबलों के निर्माण में इसके बाद जूट की परत को धात्विक आवरण से ढक दिया जाता है और संरक्षण के लिए कवच प्रदान किया जाता है। इस cable की एक विशेष विशेषता यह है कि इसकी आवृत्ति पूरी तरह वृत्ताकार नहीं हो सकती। उपलब्ध स्थान का अधिक प्रभावी उपयोग करने के लिए इसे आवर्तुल रखा गया है। जैसा कि आप चित्र में देख रहे हैं, दोस्तों ये दिया हुआ है cable और जो आप देख रहे हैं ये पॉइंट जो दिख रहा है आपको, ये दिया हुआ आपका कंडक्टर। इसके बाद दिया हुआ पेपर इंसुलेशन, फिर इसके बाद एक पेपर का, पेपर बेल्ट का परत दिया हुआ है, उसके बाद लीड सीट दिया हुआ है, उसके बाद टोटल राउंड अप में इसको सेविंग किया हुआ है। नंबर दो, स्क्रीनित cable. इसके अलावा एच प्रकार और एल सी प्रकार केबलों के रूप से विभाजित। एच प्रकार केबल्स यह पहले हम होचस्टेटर द्वारा डिजाइन किया गया है। तीन कोर व्यक्तिगत रूप से कागज से अछूता है और फिर एक धातु स्क्रीन ये धात्विक कवर छिद्रित होते हैं। नतीजतन इस तरह के निर्माण तीन धातु स्क्रीन एक दूसरे को छूते, छूने के लिए अनुमत है। इन तीन धात्विक आवरण को एक धात्विक टेप में एक साथ सामूहिक किया जाता है। एसएल प्रकार cable. यह एच प्रकार केबलों के समान है। अंतर है कि तीन कोर में से प्रत्येक के अपने स्वयं के नेतृत्व म्यान है के साथ इस प्रावधान के साथ पहले उपयोग किए गए समग्र आवरण की आवश्यकता समाप्त हो जाती है। इस तरह के निर्माण का फायदा यह है कि कोर टू कोर टूटने की संभावना काफ़ी कम हो जाती है। साथ ही cable के लचीलेपन में भी सुधार है। जैसा कि आप देख रहे हैं चित्र में, कोर cable एसएल टाइप है दोस्तों, ये दिया हुआ है, ये आपका ये कंडक्टर है और इसके बाद ये थ्री कोर cable है दोस्तों, तीन कंडक्टर है। इसमें ये लीड कवरिंग किया हुआ है। उसके बाद इसमें दूसरा राउंड आपका कॉटन टेप का है और इसके बाद ये दोस्तों बा, जो बाहर दिख रहे पॉइंटेड एक्चुअली ये आर्मर्ड है। उसके बाद फिर ये इंसुलेशन चढ़ाकर सेविंग किया हुआ है।
ये एच टाइप cable है और दूसरा एस एल टाइप cable. तो एच टाइप cable में भी देख रहे हैं दोस्तों, ये दिया हुआ आपका कंडक्टर, पेपर इंसुलेशन, उसके बाद मेटलिक स्क्रीन, फिर लीड स्थित, उसके बाद ये आपका आएगा आर्मर्ड, उसके बाद सर्विंग, टोटल कवर्ड। इस प्रकार एस एल टाइप cable इसमें भी दिया हुआ है दोस्तों, ये कंडक्टर है, पेपर इंसुलेशन है इसके बाद, और फिर मेटल की स्क्रीन, फिर सेपरेट लीड स्टीन। ये लीडें हैं, ये भी आपस में सेपरेट हैं दोस्तों। उसके बाद कॉटन टेप यूज किया गया है, फिर इसके बाद आर्मर्ड, फिर टोटल कवर्ड सर्विंग किया हुआ है। दबाव cable 66 केवी के वोल्टेज के लिए cable में इलेक्ट्रोस्टैटिक तनाव स्वीकार मूल्यों से अधिक है और ठोस cable अविश्वसनीय हो जाते हैं। यह मुख्यतः इसलिए होता है क्योंकि वॉइड्स बनाए जाते हैं जब वोल्टेज 66 केवी से अधिक होता है, इसलिए ठोस तारों के बजाय हम दबाव cable का उपयोग कर रहे हैं। आमतौर पर ऐसी cable या तो तेल भरा या गैस भर रहे हैं। तेल से भरी केबल्स। तेल को ऐसे प्रयोजन के लिए प्रदान की गई नलिकाओं के माध्यम से उपयुक्त दबाव में प्रचालित किया जाता है। इस तेल की आपूर्ति और दबाव उचित दूरी पर रखे गए जलाशयों के माध्यम से रखा जाता है। गैस परित केबल्स। दबाव गैस आमतौर पर सूखी नाइट्रोजन एक हवा तंग स्टील पाइप में cable के आसपास प्रचालित है। इस प्रकार के cable लोड वर्तमान के उच्च मूल्यों को ले जाने के cable हैं और वोल्टेज के उच्च मूल्यों पर काम कर सकते हैं, लेकिन ओवरऑल कास्ट ज़्यादा है, जैसा कि ये दिया हुआ है। दोस्तों, ये आप देख रहे हैं ये चित्र, ये सिंगल कोर कंडक्टर है, जैसा कि दिया हुआ है इसमें। ये सेंटर पार्ट जो है ऑयल डक्ट है और उसके बाद फिर जो दिया हुआ है इसके आसपास ये कंडक्टर है, उसके बाद पेपर इंसुलेशन दिया हुआ और लीड शीट कवर्ड किया हुआ है। सेकंड क्या है, सिंगल कोर कंडक्टर ये भी है। इसमें दोस्तों जो आप देख रहे हैं ये दिया हुआ आपका ऑयल चैनल, ये जो पॉइंट दिख रहे हैं इसके बाद पेपर इंसुलेशन, ये जो वाइट कलर का दिख रहा है, उसके बाद ग्रुप स्टीच, फिर इसको कवर किया हुआ है। Three core oil field cable, देखिए दोस्तों ये जो छोटा डक्ट दिख रहा है एक्चुअली ये ऑयल डक्ट है। उसके बाद आपका ये तीन कंडक्टर हैं और उसके बाद लीड स्थित दिया हुआ, कवर्ड किया हुआ है। ये three core oil field cable है। फोर्थ ये दिया हुआ है three core gas pressure cable. ये दोस्तों जो देख रहे हैं आप, ये खाली स्थान में जो रिक्त स्थान दिख रहा है, यहाँ प्रेशराइज गैस रहती है और ये थ्री कोर केबल है, तीन कंडक्टर है। इसके बाद इसको स्टिच किया हुआ है, कवर्ड किया हुआ है। तो दोस्तों यह वीडियो हमारा पसंद आए तो प्लीज़ लाइक, सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। Thank you for watching my video. धन्यवाद।